इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Air Force के बारे में। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि Air Force me Job kaise paye. दोस्तों, अगर आप Air Force ज्वाइन करना चाहते हो या फिर Air Force के बारे में जानना चाहते हैं कि कैसे सिलेक्शन होता है, कब एग्जाम होता है, कैसे अप्लाई करना है, किस तरीके से आपका सिलेक्शन होगा, सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए, आपकी एज कितनी होनी चाहिए, यानी कि सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो दोस्तों, अगर आपको Air Force में जानना है तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं। आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और आपको एक क्लियर पता चल जाएगा कि हाँ, अगर आपको Air Force में जाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आयुष और आप देख रहे हैं Ayush Arena यूट्यूब चैनल। आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप आईएएफ ज्वाइन करना चाहते हैं, आईएएफ यानी कि इंडियन Air Force अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप जरूर ज्वाइन कर सकते हो, आपका सिलेक्शन जरूर हो सकता है। लेकिन उसके लिए आपको कुछ बातों का पता होना जरूरी है ताकि उस अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी करो। और अगर आप अपनी तैयारी अच्छे तरीके से करोगे तो जब भी वैकेंसी आएगी आप अप्लाई कीजिए, आप उसका एग्जाम दीजिए, आपका सिलेक्शन जरूर होगा। लेकिन जैसे कि मैंने बोला कि आपको कुछ बातों का पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि उस अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी कर पाओ। एक और चीज़ जो बहुत सारे स्टूडेंट के मन में होती है ये बात कि Air Force में जाने के लिए क्या साइंस स्टूडेंट ही जा सकते हैं या फिर आर्ट्स वाले और कॉमर्स वाले भी जा सकते हैं। तो आपको इस बात का भी सवाल इस वीडियो में मिलेगा जो कि बहुत सारे लोगों के मन में डाउट होता है। बहुत सारे स्टूडेंट का सपना होता है Air Force ज्वाइन करने का, लेकिन इसके बारे में उनको डिटेल पता नहीं होती कि वैकेंसी कब आती है, कैसे अप्लाई करना है। वैकेंसी आके चली भी जाती है, उनको पता ही नहीं होता। तो देखो दोस्तों, अगर आपको Air Force में जाना है तो सबसे पहले तो आपको क्लास ट्वेल्व पास करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप Air Force को ज्वाइन कर सकते हो। और Air Force की जो वैकेंसी आती है हर साल आती है। Air Force की वैकेंसी जनवरी और फरवरी के महीने में आती है। अभी के अकॉर्डिंग तो ये हो सकता है आने वाले समय में ये चेंज हो जाए, लेकिन आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। जब भी Air Force की वैकेंसी आएगी मैं आपको इसकी सूचना दे दूंगा, आप अप्लाई कर सकते हैं। देखो, Air Force में बहुत सारे पोस्ट होते हैं और सभी के अकॉर्डिंग उनकी हाइट वगैरह अलग होती है, लेकिन जो ज़्यादातर वैकेंसी जाती है उसमें आपको नॉर्मल हाइट मांगता है। अगर हम हाइट की बात करें तो अगर आपकी हाइट पाँच फीट भी है तब भी आप एलिजिबल है, आप Air Force ज्वाइन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, चौंकिए मत, जो अभी वैकेंसी आई थी उसमें बस आपकी हाइट पाँच फीट ही मांगी थी और उसके साथ साथ आपकी जो एज है वो दोस्तों सोलह साल से लेके उन्नीस साल के बीच होनी चाहिए। छः महीने ऊपर नीचे हो सकते हैं पोस्ट के अकॉर्डिंग। अब बारी आती है कि वैकेंसी की एप्लीकेशन फीस कितनी होती है, तो आपको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। Air Force में अप्लाई करने के लिए बहुत सारी वैकेंसी तो आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, यानी कि उसमें आपका एक भी रुपया नहीं लगता। लेकिन कुछ वैकेंसी आती है जिसमें आपको ढाई सौ रुपये चार्ज लगते हैं। अब बारी आती है कि जब आप अप्लाई कर दोगे वैकेंसी को, ऑनलाइन अप्लाई होता है, तो उसके बाद आपका एग्जाम कब होता है। तो देखो दोस्तों, जब भी आप अप्लाई करोगे ना उसके 3 से 4 महीने बाद आपका एग्जाम हो जाएगा। इसीलिए जब भी वैकेंसी आए तो आप अप्लाई करो और उसके बाद एकदम लग जाओ पढ़ाई करने में, क्योंकि दोस्तों 3 महीने देखते देखते कब बीत जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। और ऐसा भी नहीं कि सिर्फ आप ही कंपटीशन में हो, आप जैसे वहाँ पे हज़ारों बच्चे होंगे तो उन सभी के बीच से आपको निकलना होगा अगर आपको Air Force को ज्वाइन करना है। इसलिए आपको पढ़ाई तो बहुत अच्छे तरीके से करनी ही पड़ेगी, तभी आप Air Force को ज्वाइन कर सकते हैं। अब बारी आती है ये जानने की क्या सिर्फ साइंस स्टूडेंट ही Air Force को ज्वाइन कर सकते हैं, फिर कॉमर्स और आर्ट्स वाले भी कर सकते हैं। इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी बात कह दूं। देखो, जो सिलेक्शन प्रोसेस होता है उसमें आपको रनिंग भी निकालनी पड़ेगी, यानी कि आपको अपना फिजिकल टेस्ट भी क्लियर करना पड़ेगा, आपको रिटन एग्जाम भी क्लियर करना पड़ेगा और उसके साथ साथ आपको मेडिकल भी क्लियर करना पड़ेगा। मेडिकल इसमें बहुत ज़्यादा टफ होता है, लेकिन मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ ताकि आप उस अकॉर्डिंग अपनी तैयारी कर लो। अगर ये तीनों चीज़ आपने निकाल लिया ना तो उसके बाद आपको ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाएगा। 6 महीने साल भर की आपकी ट्रेनिंग होगी। और एक और अच्छी बात है, जब आपकी ट्रेनिंग हो ना उस समय भी आपको इसकी सैलरी दी जाएगी। और अगर आप ट्रेनिंग पूरी करके जैसे कि ज्वाइन कर लेते हो तो आपकी सैलरी मतलब कि पूरी तरीके से की जाएगी, लेकिन जब तक आप ट्रेनिंग करते हो तब तक आपकी सैलरी थोड़ी कम रहती है या फिर आधी रहती है। ये तो बात होगी प्रोसेस की कि क्या प्रोसेस होता है। इसलिए अगर आपको ज्वाइन करना है तो देखिए सबसे पहले सिलेबस चेक कीजिए। जब भी वैकेंसी आए एक बार उसका नोटिफिकेशन ज़रूर आपको पढ़ना चाहिए कि कितनी एज मांगा है, कितनी हाइट मांगा है, क्या क्या सिलेबस है, क्योंकि सिलेबस तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है। तो पहले समझिए कि क्या सिलेबस है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखिए, उस अकॉर्डिंग अपनी तैयारी कीजिए। देखिए कि किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन क्या लेवल है। इस तरीके से अगर आप तैयारी करोगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा और हो सकता है कि आपका पहले अटेम्प्ट में ही आपका सिलेक्शन हो जाए। तो चलिए दोस्तों, इसी बात पे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। अब हम लोग जान लेते हैं कि कौन सी स्ट्रीम होनी चाहिए, क्या सिर्फ साइंस वाले ही जा सकते हैं, फिर कॉमर्स और आर्ट्स वाले भी जा सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को ये क्वेश्चन परेशान करके रखा है। तो देखो भाई, आपके लिए खुशखबरी है, अगर आप साइंस से हैं तब तो जा ही सकते हैं, लेकिन अगर आप कॉमर्स स्टूडेंट हैं या फिर आर्ट्स स्टूडेंट हैं तब भी आप मेरे भाई मेरे बहन Air Force को ज्वाइन कर सकते हो। देखो, Air Force की जो वैकेंसी आती है उसमें बेसिकली दो ग्रुप होते हैं, एक एक्स ग्रुप होता है, एक वाई ग्रुप होता है। जो एक्स ग्रुप होता है ये टेक्निकल ग्रुप होता है, तो इसमें आपको साइंस स्ट्रीम चाहिए होता है। लेकिन जो वाई ग्रुप होता है इसमें अगर आपने आर्ट्स लिया फिर कॉमर्स लिया तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। सारा प्रोसेस अगर आप अच्छी तरीके से कंप्लीट कर लेते हो तो दोस्तों आपका सिलेक्शन हो जाएगा Air Force में। अब आपको बिल्कुल भी अपने मन में डाउट नहीं रखना है कि आर्ट्स वाले जा सकते कि नहीं जा सकते, कॉमर्स वाले जा सकते नहीं जा सकते, सब जा सकते, बस अलग अलग कैटेगरी है लेकिन जा सभी सकते हैं। तो दोस्तों मैंने शॉर्ट में आपको सब कुछ समझाने की कोशिश की है आसान भाषा में। अगर आप इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो चाहते हो कि क्या क्वेश्चन पैटर्न होता है, क्या एग्जाम पैटर्न होता है, सिलेबस क्या क्या होता है, तो आप कमेंट में करके बताओ, फुल वीडियो चाहिए, मैं इसके ऊपर फुल डिटेल वीडियो बना के आपको सब कुछ समझा दूंगा। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो अभी तक लाइक नहीं किया था तो अभी लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और अच्छी तरीके से तैयारी कीजिए, आपका जरूर सिलेक्शन होगा। आप सभी ने इस वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।